हेलो दोस्तों, मैं Aakash Garg आज इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि अगर आप एक LIC एजेंट हैं तो आप अपने कस्टमर की LIC पॉलिसी में कैसे Mobile Number और Email आईडी को ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आपने अपने कस्टमर की इंश्योरेंस पॉलिसी की है और उस पर Email आईडी और आपने Mobile Number ऐड नहीं किया था तो इस प्रोसेस की मदद से आप उसमें Email आईडी और नंबर ऐड कर सकते हैं। उसके लिए आपको ब्रांच में जाने की ज़रूरत नहीं होगी और साथ ही कस्टमर को भी ये प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं होगी, एजेंट खुद से ही ये प्रोसेस कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ये बात ध्यान रखनी है कि अभी इसमें चेंज का ऑप्शन नहीं आया है, तो जिन पॉलिसी में ऐड नंबर नहीं है सिर्फ उन्हीं पॉलिसी में ऐड कर सकते हैं, आप यहाँ पर नंबर चेंज नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इस पेज पर आ जाना है। इस पेज का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना एजेंट कोड लिखना होगा। एजेंट कोड लिखने के बाद आपको गेट ओटीपी पर क्लिक करना है और यहाँ पर ओटीपी एंटर कर देना है, जो कि आपके एजेंसी में रजिस्टर्ड Mobile Number पर आएगा। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको इसे प्रोसीड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे तो उसके बाद जो भी आपकी एजेंसी में ऐसी पॉलिसी है जिनमें कॉन्टैक्ट डिटेल्स अपडेट नहीं है, वो पॉलिसीज यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो जैसे कि आप देख सकते हैं अभी यहाँ पर दो ऐसी पॉलिसी है जिनमें कॉन्टैक्ट डिटेल्स और Email आईडी अपडेट नहीं है। तो इनमें अपडेट करने के लिए आपको यहाँ पर अपडेट पर क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पर आप अपडेट करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर आपको Mobile Number एंटर कर देना है, जो भी Mobile Number आप अपडेट करना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर Email आईडी भी अपडेट करना चाहते हैं तो Email आईडी यहाँ पर आपको टाइप करनी है। ये करने के बाद आपको सबमिट के बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इसे सबमिट कर देंगे उसके बाद आपको ये अपनी डिटेल्स को चेक करना है और कंफर्म पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप कंफर्म पे क्लिक कर देंगे तो उसके बाद आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ एक मैसेज देखने को मिल जाएगा कि जो भी आपकी पॉलिसी नंबर है उस पर कॉन्टैक्ट डिटेल्स को अपडेट कर दिया गया है। तो ठीक इसी तरह से आपकी जो भी इंश्योरेंस पॉलिसीज है उन सभी में Mobile Number और Email आईडी अपडेट कर सकते हैं। जैसे कि कहा अभी यहाँ पर चेंज करने का ऑप्शन नहीं है, तो हो सकता है फ्यूचर में इसमें चेंज का भी ऑप्शन LIC की तरफ से आपको देखने को मिले। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। इस पेज का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप ऐसे ही वीडियोस चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।